आप सभी लोगम का ओनली आईएस्पीसेस चैनल में बहुत-बहुत स्वादत हैं इस चैनल पर हम लोग 10 MPQ डेली करते हैं मौडन हिस्ट्री के तो 30 सवाल अमर 30 तक हम पुछे वीडियो में कर चुके हैं आगे की 10 सवाल इस वीडियो में कवर करेंगी इस चैनल पर VEO की कंप् करवाई जा रही है इसलिए प्लीज इस चैनल को सिस्क्राइब कर लें तो चलिए स्टार्ट करते हैं सवाल नमर 31 तिलक के होम रूल लिग की स्थाबना हुई थी देखिए होम रूल लिग की स्थाफित हुई थी एक तिलक की और एक एनिवेसेंट की तो ये दोनों को ही अल नमर एक अगला सवाल है एनिवेसेंट की लिग की स्थापना हुई थी तो इसका सही जवाब है आपसन नमर बी सितंबर 1916 सवाल नमर 33 मांटेग्यू चिंस खोड रिपोर्ट प्रकासित हुई थी देखिए ये रिपोर्ट प्रकासित हुई थी इसका सही जवाब है 1919 वापसन नमर एक अगल में प्रकासित हुई थी 918 मैं इसलिए इसका सही आंसर होगा अगला सवाल है 34 मंटेग्यू चेंग्सफूड एक्ट कब बना तो यह एक्ट बना था 1919 में और सवाल नमर 35 प्रांतों में द्वेदशासन प्रणाली की शुरुआत हुई थी तो प्रांतों में द्वेदशासन प्रणाली की शुरुआत हुई थी 1919 के अगने में वेरी इंपोटेंट सवाल है यह लगबग हर एक्जाम में पूछा थी सवाल नमर 36 वेदशासन प्रणाली के जन्मदाता थे तो इसका सही जवाब है ओप्सन मरे सर लियोनिल कॉर्टिस सवाल नमर 37 रॉलेक्ट हेट कब बना तो रॉलेक्ट हेट बना था 1919 में इसी के विरोध में जलिया वाला जलिया वाला भाग में एक सवाय जित हुई थी जहां पे वो जलिया वाला भाग हत्या कांड हुआ सवाल नमर 38 इंडियन ओपेनियन नामक पत्र का प्रकासन कहां पे किया गया था ये गांधी जी ने किया था तो इसका सही जबाब है अफ्रीका में अप्सा नमर ₴ सवाल नमर 39 टॉलिश टॉय ॥ौर्म की स्थाबना कहां किये थी तो इसका भी सही जवाब है अप्षा नमर ए अफ्रीका और सवाल नमर 40 किस वर्स गांदी जी भारत वापस आए? ये भी सवाल बहुत पूछा जाता है, इसमार गांदी जी तो ज़्याद ही इंपोडेंट है रेग्जाम में गांदी जी से सवाल आ रहा है तो इसका सही जवा को सब्सक्राइब करें सियर करें थैंक यू